आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ दर्शकों, आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 17 फरवरी दिन शनिवार को गुप्त नवरात्रि की अष्टमी तिथि है। इस गुप्त नवरात्रि की काल रात्रि सिद्ध अष्टमी तिथि पर यदि आप माँ दुर्गा का आशीर्वाद प्राप्त करना चाहते हैं, अपने मन की कामना को पूर्ण करना चाहते हैं चाहते हैं इस गुप्त नवरात्रि के शुभ अवसर पर माँ दुर्गा आपकी सभी कामनाओं को पूर्ण कर दे और माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करे तो आज के इस वीडियो को आप पूर्ण रूप से सुनिएगा और देखिएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको अचूक से उपाय के बारे में बताएँगे। काल रात्रि यानी कि गुप्त नवरात्रि की सिद्ध रात्रि में माँ काली का पूजन किया जाता है। माँ दुर्गा के पूजन से भी आपको कई प्रकार के लाभ हो सकते हैं। पूजनीय गुरुजी ने अपनी श्री शिव महापुराण कथा में भी इस उपाय का वर्णन किया है। बहुत ही छोटा सा और सरल सा उपाय है। इस उपाय को करने के लिए आपको कहीं बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है, ना ही कोई खर्च करने की आवश्यकता है। बहुत ही छोटा सा और सस्ता सा उपाय है। हर किसी के घर में आटा अवश्य ही होता है, जिसकी हम रोटियां बनाते हैं। हर किसी के घर में रोटियां रसोई घर में अवश्य ही बनती हैं। तो वही रोटी के आटे से आपको यह उपाय करना है। बहुत ही सरल सा उपाय है। बस ध्यान ये रखना है कि रात को आपको यह उपाय करना है। करीब रात में 11 से 12 बजे के बीच आपको यह उपाय करना है, क्योंकि रात्रि में किया गया उपाय, एकांत में किया गया उपाय हमें अच्छे फल की प्राप्ति पहुंचाता है। इसका पूर्ण फल आपको प्राप्त होता है। तो क्या करना है, माँ काल रात्रि के लिए, सिद्ध रात्रि के लिए अष्टमी तिथि पर, दुर्गा अष्टमी के इस शुभ अवसर पर, गुप्त नवरात्रि के पावन अष्टमी पर आपको आठ दीपक तैयार करने हैं। आपको आटे के ही दीपक तैयार करने हैं। ध्यान रखें, आटे के अलावा और कोई दीपक आप तैयार ना करें। आटे के आठ दीपक आप तैयार कर लें। ध्यान रखें कि उस आटे में आपको नमक का प्रयोग नहीं करना है। सभी दीपकों में आपको लंबी वाली बाती लगानी है। जी हाँ, लंबी वाली बाती लगानी है और उन आठों दीपकों में आपको क्या करना है, एक एक साबुत लौंग आपको डाल देना है। इसी के साथ में एक एक गुलाब की पंखुड़ी, लाल गुलाब की पंखुड़ी आपको डाल देनी है और माता के जो दीपक है उसमें एक एक साबुत इलायची डाल देनी है। अब इन आठों दीपकों को रात को 11 से 12 बजे के बीच माँ की प्रतिमा के समक्ष प्रज्वलित करें। अपने मन की कामना को कहें और किसी भी माँ के मंत्र का उच्चारण करें, कामना पूर्ण होगी।